Now example 2 देखिए, find the zeros of quadratic polynomial x square plus seven x plus ten. ये पॉलिनोमियल हमें दे रखा है एंड इसके जीरोज हमें निकालने हैं। आफ्टर that verify करना है relationship between the zeros and coefficient, और उनके बीच के रिलेशनशिप को भी हमें वेरीफाई करना है। तो पहले हम लिखेंगे हेयर जो पी एक्स है वो किसके बराबर है, P x is x square plus seven x plus ten. अब आप छोटी क्लासेस में इनका फैक्टर करना सीख चुके हैं। इसका और इसका प्रोडक्ट करिए वन इंटू टेन, हमें टेन तो प्रोडक्ट चाहिए और सेवन उन्हें ऐड या सब्ट्रैक्ट करने पर आना चाहिए। हमें ऐसे दो नंबर्स चाहिए जिनका प्रोडक्ट तो आपका टेन आए और उनको ऐड या सब्ट्रैक्ट करने पर आपके पास सेवन यहाँ पर बन जाए। तो ऐसे दो नंबर्स हैं फाइव और टू। तो यहाँ पर आप इसे लिख सकते हैं x square plus five x plus two x plus ten. इन दोनों में से एक्स कॉमन ले सकते हैं हम, तो यहाँ पे आ जाएगा एक्स प्लस फाइव। इन दोनों में से टू कॉमन ले सकते हैं तो एक्स प्लस फाइव। अब दोनों में से एक्स प्लस फाइव कॉमन ले लीजिए तो यहाँ पे बचेगा एक्स प्लस फाइव, यहाँ बचा एक्स और यहाँ बचा प्लस का two. This is our polynomial. अब देखिए ये इसके फैक्टर हो गए। अब जीरोज निकालने के लिए आप क्या करना है, यहाँ वैल्यूज पुट कर करके नहीं देखनी है, इसको सीधा जीरो के बराबर ले लेंगे और वहाँ से हम इसकी जीरोज निकाल देंगे। आप यहाँ लिखोगे फोर जीरोज ऑफ पॉलिनोमियल, हम क्या कर देंगे, इस पी एक्स को जीरो के बराबर ले लेंगे। तो यहाँ से x plus five into x plus two is equal to zero. दो टर्म्स का जो प्रोडक्ट है वो जीरो तभी हो सकता है जब उनमें से या तो पहली जीरो हो या फिर दूसरी टर्म जीरो हो। तो यहाँ से या तो x plus फाइव जीरो होगा या फिर x plus टू जीरो होगा। तो यहाँ से x की वैल्यू आ गई माइनस फाइव और यहाँ से x की वैल्यू आ गई माइनस टू। लेट से हम इसको नाम दे देते हैं अल्फा एंड इसको नाम दे देते हैं बीटा। आप लिख देना जीरोज are minus five comma minus two. अब हमें जीरोज और कॉफिशिएंट्स के बीच के रिलेशन को वेरीफाई करना है, तो उसके लिए हम यहाँ अल्फा प्लस बीटा निकाल लेते हैं। तो minus five plus of minus two, minus minus add हो जाएंगे, सिंबल आएगा माइनस का। प्रोडक्ट करेंगे तो minus five into minus two, इनका प्रोडक्ट यहाँ पर टेन आ गया। ये जो वैल्यूज हैं सम और प्रोडक्ट की, वो तो हमने फिजिकली निकाली हैं जीरोज की मदद से। अब एक हमारे पास रिलेशन होता है, उससे निकालते हैं। तो यहां पर इसको नाम देना first. Now comparing first with P x is equal to A x square plus B x plus C. तो ज़रा देखिए यहाँ पर सम, अ, जो ए की वैल्यू है वो क्या आ जाएगी वन, जो बी की वैल्यू है वो क्या आ जाएगी सेवन, और जो सी की वैल्यू है वो आ जाएगी टेन। तो यहाँ से आप अगर सम ऑफ जीरोज निकालोगे यानी अल्फा प्लस बीटा, वो होता है माइनस बी अपॉन ए, यानी कि बी की वैल्यू है सेवन और ए की वैल्यू है one, so this is minus seven. Product of zeros निकालोगे तो सी अपॉन ए यानी ten upon one is equal to ten. आप चेक कर लो कि यहाँ से भी अल्फा प्लस बीटा इतना ही आया है और यहाँ पर भी इतना ही आया है, तो हेंस आप कह दोगे कि यहाँ पर जो रिजल्ट है आपने उसको क्या कर दिया है, वेरीफाई यहाँ पे कर दिया है। या फिर आप यहीं पर भी इसको दिखा सकते थे, कैसे, इसको आप लिख सकते थे माइनस वन, तो आप इसको लिख सकते थे माइनस कॉफिशिएंट ऑफ जो सेवन है वो कॉफिशिएंट ऑफ एक्स है और ये है कॉफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर। या फिर यहाँ पर भी लिख सकते थे कॉफिशिएंट ऑफ कांस्टेंट टर्म, या फिर आप लिख देते constant term upon coefficient of x square. कोई भी एक मेथड आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं टू वेरीफाई द रिलेशन। या तो ऐसे कर दो यहाँ तक, या फिर इसको ना करके आप दोनों को बारी-बारी निकाल लो और फिर तब भी आप इसे यहाँ पर दिखा सकते हैं।